आज हम एक अच्छा सा snacks बनाने वाले हैं जो है वेजिटेरियन, उनके लिए तो बहुत अच्छा सा snacks ऑप्शन है। आप एक की जगह दो खा जाओगे, इतना अच्छा लगेगा ये। तो आज हम बनाते हैं सोयाबीन स्टिक। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो टेबलस्पून हंकड़, यानी कि मैंने दही को आधा घंटा पहले छन्नी में रख लिया था और इसका सारा एक्सेस पानी निकल चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, एक टेबलस्पून गार्लिक चिली चटनी, स्वाद अनुसार नमक, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा चाट मसाला भी हम इसमें डालने वाले हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा सा पेरी पेरी मिक्स भी ऐड कर रही हूँ, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। अब हम इसमें डाल देंगे एक टेबलस्पून रोस्टेड बेसन। मैंने बेसन को तावा में थोड़ा सा भून लिया था। बेसन हम इसलिए डालेंगे कि सारे मसाले का टेक्सचर, सारा मसाले का फ्लेवर बहुत अच्छे से पकड़ कर रखने के लिए। अब हम इसमें लास्ट में डालेंगे थोड़ा सा कश्मीर रेड चिली पाउडर, इसमें थोड़ा सा कलर ऐड करने के लिए। आप चाहे तो इसमें कलर भी ऐड कर सकती हो, पर मैं यहाँ पर कलर ऐड करना अवॉइड कर रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर रेड चिली पाउडर यूज़ कर रही हूँ। मैं यहाँ पर एक टेबलस्पून के करीब सरसों का तेल ले रही हूँ और इसे हम अच्छे से गर्म करके इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से फिर से मिक्स कर लेते हैं, जैसे कि तेल मसाला अच्छे से मिक्स अप हो जाए। यहाँ पर हमारा सोयाबीन स्टिक का मसाला बिल्कुल बनकर रेडी हो चुके हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे कुछ बेसिक से सब्जी, यानी कि अनियन, टमाटर, कैप्सिकम। यहाँ पर अनियन, कैप्सिकम और टमाटर को कुछ इस शेप में कट कर देंगे। टमाटर सीड्स हम अलग कर देंगे और सारे सब्जियों को डाइस शेप में कट करके मसाला में डाल देते हैं। सोयाबीन को पहले से ही हम भिगो के रखे थे और इसका सारा पानी हम अच्छे से स्क्वीज करके निकाल देंगे और सारे सोयाबीन को हम इसमें ऐड कर देते हैं। यहाँ पर हमारा सब्जियाँ और सोयाबीन को हम इसमें ऐड करने के बाद मसालों को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि सारे सब्जियाँ और सोयाबीन मसालों के साथ अच्छे से कोटेड हो जाए। हम तब तक इसे मिक्स करते रहेंगे जब तक हमारा सोयाबीन मसाला अच्छे से कोटेड ना हो जाए। यहाँ पर हमारा सोयाबीन और मसाला अच्छे से कोटेड हो चुके हैं। अब हम इसमें लेमन स्क्वीज करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और 10 से 15 मिनट के लिए ही इसे हम कवर करके छोड़ देते हैं, थोड़ा सा मैरिनेट को इसमें ऑब्जर्व होने के लिए। यहाँ पर हमारा सोयाबीन का मिक्सचर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब हम नेक्स्ट प्रोसीजर की तरफ चलते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा दोस्तों, एक बार ट्राई तो बनता है। अब यहाँ पर हम एक स्लरी बना रहे हैं। मैं यहाँ पर दो टेबलस्पून मैदा के साथ दो टेबलस्पून कॉर्नस्टार्च ले रही हूँ। हम इसमें स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा Kashmir red chilli powder, half teaspoon काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालकर एक थिन स्लरी बना लेते हैं। स्लरी को यहाँ पर हम थिक नहीं रख रहे हैं, हम थिन स्लरी ही इसमें बना रहे हैं। तो यहाँ पर हमारा स्लरी भी बन के रेडी हो चुके हैं। अगर आपको रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी ना दोस्तों, प्लीज़ लाइक शेयर तो बनता है। आप स्लरी का कंसिस्टेंस देख सकते हो, कुछ इस तरीके से थिन रहना चाहिए। अब हम लेंगे एक स्टिक और इसमें हम इस तरह से कुछ सोयाबीन को अरेंज करने वाले हैं। मैं यहाँ पर पहले ले रही हूँ अनियन, हम एक के बाद एक इसमें अरेंज करने वाले हैं। पहले हम अनियन को लेंगे, उसके बाद हम यहाँ पर सोयाबीन को इंसर्ट करेंगे। मसालों के साथ मसालों के साथ ये अच्छे से कोटेड होकर भी रखा है। सोयाबीन को हम इंसर्ट करेंगे, उसके बाद हमें कैप्सिकम, फिर से सोयाबीन, फिर से अनियन, इस तरह से हम इसे इंसर्ट करते जाएँगे। और थोड़ा सा टमाटर भी इंसर्ट कर देते हैं। यहाँ पर सोयाबीन स्टिक बना रही हूँ, इसीलिए मैं सोयाबीन को थोड़ा सा ज़्यादा ही इंसर्ट कर रही हूँ। प्रॉपर सोयाबीन का फ्लेवर आएगा। अब हम इसमें एक अनियन इंसर्ट कर लेते हैं। इसी तरह से ही हम हमारे स्टिक को अच्छे से अरेंज कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा सोयाबीन बिल्कुल अरेंज होकर रेडी हो चुके हैं स्टिक और नेक्स्ट प्रोसीजर की तरफ़ चलते हैं। दिख रहा है ना बहुत ही अच्छा टेम्पटिंग। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट प्रोसीजर की तरफ़। मैं यहाँ पर इसे लेकर जाऊँगी स्लरी में डुबोने के लिए। यहाँ पर हम हमारे स्लरी को थोड़ा सा थिन रखें स्पून के मदद से। इसके ऊपर हम इस तरह से स्लरी को पोर करते जाएँगे, जैसे कि ये चारों तरफ़ से अच्छे से कोटेड हो जाए स्लरी के मदद से, स्लरी से ही कोटेड हो जाए। और नेक्स्ट प्रोसीजर चलते हैं फिर से। मैं यहाँ पर थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स ले रही हूँ। इससे क्या होगा ना, ये अच्छा से क्रिस्पी से बनेंगे, जो कि बहुत अच्छा लगेगा खाने में, बाहर से क्रिस्पी वो अंदर से सॉफ्ट। और इसे हम कुछ इस तरीके से ही ब्रेड क्रम्ब के साथ अच्छे से चारों तरफ़ से कोटेड कर लेते हैं। और एक्सेस ब्रेड क्रम्स को हम निकाल देंगे इस तरह से डैप डैप करके। और इसी तरह से ही हम हमारे सारे सोयाबीन स्टिक को रेडी कर लेंगे। यहाँ पर हमारे सारे सोयाबीन स्टिक रेडी हो चुके हैं। तो चलते हैं हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर मीडियम हीट ऑयल में इसे फ्राई कर रही हूँ। यहाँ पर पैन में ले रही हूँ तेल। इससे क्या होगा ना, ये अच्छे से डिप होकर रहेगा। अगर आप कढ़ाई में लेंगे तो ये अच्छे से डिप नहीं होगा, तो फ्राई करने में थोड़ा सा दिक्कत आ सकती है। और गरम-गरम तेल हम इसके ऊपर पोर कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा एक तरफ के एक साइड अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। हम दूसरी साइड भी इसे पलट कर फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर हमारा दूसरी साइड भी अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई तो बनता है। यहाँ पर हमारा सारे सोयाबीन स्टिक बनकर रेडी हो चुके हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना इसका टेस्ट आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा एक रेड हार्ट कमेंट ज़रूर कर लेना। किसको सोयाबीन खाना पसंद है वो भी मुझे ज़रूर कमेंट करना। Thanks for watching.